या बहुतायत में ये भी देखा जाता है कि पतनियां अपने पतियों को और उसके परिवार के सभी लोगों को परिशान करने के लिए सताने के लिए ऐसी जगहा पर केस दायर करती हैं जहां पर वो वास्तों में रहती भी नहीं है जब भी आप पती पतनी के बीच में तनाव आता है और पतनी जब अपने माईके में जाकर के रूट के बैट जाया करती हैं और कभी कभी उनके साथ वास्तों में आप पतियों ने गलत किया होता है और वो अपने माईके से अपना केस करना चाहती है या बहुतायत में ये भी देखा जाता है कि अपनी जिद के चलते, अपने एगो के चलते, अपने एहम के चलते, जूटी इर्शा के चलते, काफी सारी पत्निया जूटा केस भी दायर किया करती हैं और इस जूटे केसों की वजह से बहुत सारी ऐसी पत्निया हैं जिनके उपर वास्तों में उनके पती अत्याचार करते हैं लेकिन उनको न्याय नहीं मिल पाता तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप से फिर दुबारा से हाथ जोड़ करके ये विंती जरूर करना चाहूंगी कि अगर आपके पती ने वास्तों में आपके साथ अत्याचार किया हो तो उसको कभी भी ना छोड़िएगा लेकिन हां जूटा केस ना कीजेगा क्योंकि आपके परिवार को बनने की जो थोड़ी बहुत भी गुंजाईश हुआ करती है वो जूटे केस की वज़ा से जूटे लांचन की वज़ा से परिवार को बिखरने में जादा समय नहीं लिया करती आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ इस बात पर चच्चा करने वा जारदात हुई है जहां पर घटना हुई है उस घटना स्थल पर ही कोई भी क्रिमनल केस फाइल किया जा सकता है लेकिन यहां पर ये प्रेश्न सुप्रीम कोट तक आया एक पती के माध्यम से कि जो भी प्लेस ऑफ इंसिडेंट था वो अलग था लेकिन पतनी ने अपने आम ने इसी बात पर चर्चा करने वाली हूं कि 491 का जुरिस्डिक्शन आखिरकार है क्या और ये प्रेश्न सुप्रीम कोट तक कैसे पहुंचा अब देखिए ये तो बिल्कुल सचते है कि जब भी आप किसी भी पुलिस टेशन में पहुंचते हैं किसी भी करिमनल ओफेंस की रिपोर्ट दर्च करवाने के लिए तो वहां सबसे पहले ये देखा जाता है कि कि किस पुलिस टेशन के अंतरगत ये फाई आर दर्च करवाई जानी हैं फूर एक्जेमपल हम मानते हैं कि आप और आपकी पत्नी दोनों लोग दिल्ली में रहा करते थे और दिल्ली में आप लोगों के बीच में बहुत लड़ाई हुई और इस लड़ाई के चलते आपकी पत्नी ने आप पर चाकू से वार कर दिया आपका हाथ कट गया और आप ये सोचें कि अब जहां आपकी पत्नी रहती है वहां पर उस पुलिस्टेशन में जाकर के अगर आप रिपोर्ट दर्ज करवा दे तो ये संभव नहीं होता लेकिन 498 एक जो केस है वो जादातर आपने सभी ने ये देखा होगा कि सभी पत्नियां जहां अप उनका माइका ह होता है वो वहां पर दर्ज कराय करती है या बहुतायत में ये भी देखा जाता है कि पत्नियां अपने पत्नियों को और उसके परिवार के सभी लोगों को परिशान करने के लिए सताने के लिए ऐसी जगहा पर केस दायर करती है जहां पर वो वास्तों में रहती भी नहीं है For example, हम इसको समझते हैं कि आपकी पत्नी रहती थी दिल्ली में और उनका जो माइका है वो हरियाना हिसार में है अब क्योंकि ये भी सकते है कि हिसार और दिल्ली के बीच में जादा दूरी नहीं है जितनी की दिल्ली और गोवा के बीच में दूरी है तो यहां आपकी पत्नी ने क्या सोचा कि आपको सताने के लिए आपको परिशान करने के लिए उसने हरियाना से अपने माइके से केस नहीं दायर किया बलकि उसके मामा जी जहां गोवा में रहते थे वहां से उन्होंने ये केस दायर किया क्यों क्योंकि उनको ये पता था कि अगर आप दिल्ली से गोवा बार-बार हर तारिक पर जाओगे तो आप जादा परिशान होगे और यही तो आपकी पतनी चाहती थी इसी तरह का एक केस पहुँचा सुप्रीम कोट में केस का टाइटल है रुपाली देवी वर्सस स्टेट आफ उत्तर प्रदेश इस केस में बार-बार ये प्रशन उठा कि ऐसा क्यों होता है यहां पर पती ने बहुत सारे पुराने केसिस का जिक्र किया उनकी पतनी जिन घटनाओं का वर्णन कर रही है वो वहीं पर खत्म हो गए थे जहां पर वो अपने पती के साथ रहा करती थी यहां पर सुप्रीम कोट ने बिलकुल ये बात देखी समझी और पर्खी और ये भी कहा कि ये बात वाकई में सच है कि बहुत सारी पतनियां सिर्फ अपने पती और सस्राल पक्ष के अन्य सदस्यों को प्रिशान करने हे तू ही ये केस दायर किया करते हैं जान बुच करके अलग अलग जगाहों से लेकिन इसका एक दूसरा पहलू भी है ये भी सच है कि आज भी बहुत सारी औरते परिशान हैं सताई हुई हैं अत्याचार को सहने के लिए मजबूर हैं वो पतनियां अपने पतियों के अत्याचारों को सहते हुए परिशान होकर कि जब वो जहां पर भी शरन लेंगी वहां से वो केस दायर कर सकती हैं क्योंकि वो पतनी पहले ही अत्याचार के चलते उस जगा को छोड़कर के भागी हैं वो पतनी उसी जगा पर नहीं रह सकती उनके पास ऐसा कोई शरन की जगा नहीं होती कि उनके सस्राल में ही वो दूर कहीं जाकर क रहले यह संभव नहीं होता क्योंकि वो उनके अत्याचारों से बहुत जादा डर चुकी होती है उसको अपनी जान का खत्रा हुआ करता है तो वो वहां से आ जाती है चाहे वो अपने मामा के घर पे आए चाहे चाचा के घर पे आए या अपने माता जी पिता जी के घर पे जहां पर वो शरण लेती हैं ताकि उनको उनके पती और अन्य सस्राल वालों से छुटकारा मिल जाए अत्याचारों से उनके लिए ये संभव नहीं होता कि वो इतना पैसा लगा सके कि वो वहां से बार बार उस जगा पर आ सके जहां पर वास्तों में उनके साथ उनके पती ने अत्याचार किया था तो ऐसी पतनियों की सहायता के लिए ही सुप्रीम कोट ने बहुत अच्छी तरह से ये क्लियर कर दिया है कि पतनी अपने सस्राल को छोड़ करके जहां पर भी शरन ले करके रहती है जिस भी शेल्टर होम में रहती है जहां पर भी उसको शेल्टर मिलता है वो वहां से 491 का केस दायर कर सकती है और ये जो रूलिंग पास की थी सुप्रीम कोट ने इसकी लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप सभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स से इस पूरी के पूरी रूलिंग को साइटेशन को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं मुझे पूर जाता जहां पर दोनों पक्ष रहे हैं बलकि अगर पतनी चाहे तो वहां भी वो केस कर सकती है और इसके अलावा उसको जहां पर भी शरण मिलती है वो वहां से ही 498A का केस अपने पती वह अन्य ससुराल पक्ष केस अदस्यों के खिलाफ दायर कर सकती है मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरा आज का वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा अगर आपको मेरा आज का वीडियो भी अच्छा लगा तो इसको लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलेगा और हाँ अगर आप मेरे चैनल के लिए नए हैं या आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीचेगा अपना और अपने परिवार का बहुत अची तरह से ध्यान रखेगा थैंक यू टेक कियर बाइबाइब